नमस्कार मेरा नाम है इले सुराब मुझे में चनप देख रहे हैं How to earn online from music यानि music से पैसा कैसे कम है इसे हम एक प्रकार से यभी बोल सकते हैं कि अपने गाने को किस तरह सेल करें वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक जरूरी जानकारी मैं आपको बता देने चाहता हूँ पूरी जानकारी के लिए वीडियो सुरू से लेकर आखरी तक जरूर देखें बहुत साब लोग की कमेंट आ रहे थे बहुत सारे लोग मुसे यह पूछ रहते कि सर हमने गाना लिख लिया गाने का धुन तयार कर लिया यानि गाने को कंपोस कर लिया गाने का music भी बनवा लिया यानि complete गाने का audio हमारे पास तयार है लेकिन समझ नहीं आ रहा कि गाने को किस प्रकार बेचे कहां sell करें और क्या सच में हम अपने गाने को बेच कर यानि sell करके online पैसे कमा सकते हैं तो जी हाँ बिल्कुल आप ऐसा कर सकते हैं आप अपने music को बीच सकते हैं अपने गाने को बीच सकते हैं और उसे online पैसे कमा सकते हैं और इतना ज़्यादा कमा सकते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते हैं तो पूरी जानकारी के लिए हम अपने लैपटॉप पे चलते हैं तो फिलाल मैं अपने लैपटॉप पे आचुका हूँ और आप स्क्रीन पे देख रहे हैं और मैं जिसके बार में बात करने जा रहा हूँ, उसका नाम है Music Distribution, जी हाँ, आपका Music, यानि आपका Song, डिस्टिब्यूट करना है अलग-अलग Music Streaming Platform पर, अब Music Streaming Platform का मतलब यह है, जैसे Music App होते हैं, जैसे Jio Sawan, Hangama, Wink Music, Apple Music, iTunes, और Google के भी आते हैं, जैसे की YouTube Music, और भी इतने सारे, मतलब की Music Streaming Platform की, मैं मतलब यहाँ पर नाम लेते लेते ठक जाओंगा, और आप नाम सुनते सुनते ठक जाएंगे, तो आपको इन सभी Music Streaming Platform पे गाने रिलीज कराने के लिए, किसी एक अच्छे Music Distributor Company की जोत पड़ेगी, जो मैं वीडियो के लास्ट में ब लोग को है न, for example, अगर आप YouTube से 50,000,000 रुपे कमाते हैं, तो यहाँ आप 15-20,000,000 तक कमा सकते हैं, वो भी मैं सिफ एक गाने की बात कर रहा हूं, और जितने भी Music Companies होते हैं, जैसे T-Series, Z-Music, Sony Music, वो ज़्यादातर अर्निंग Music Streaming Platform से ही करते हैं, और उनके लिए YouTube सिर्फ न लोट कर देते हैं, और यदि आपका सौंग अच्छा रहा, सुनने लाइक रहा, लोग उसे पसंद कर रहे हैं, तो किसी एक streaming platform से ही आप 8-10,000 रुपे आप इसली कमा सकते हैं, तो इस हिसाब से अगर हम सभी streaming apps के earning को काउंट करें, तो कितना होगा, काउंट करें जरा आप, For example, आपने जियो सावन से 10,000 रुपे कमाएं, विंक म्यूजिक से भी 10,000 रुपे कमाएं, हंगामा से भी 10,000 रुपे कमाएं, यूटूब से भी पैसे कमाएं, 10,000 रुसका भी काउंट कर लें, Amazon म्यूजिक से भी 10,000 कमाएं, और कभी-कभी तो किसी एक streaming app से ही लोग लाख रुपे कमा लेते हैं, और भी कितने सारे streaming platform है, मतलब मैं count नहीं कर सकता, सबसे आपको पैसा जरूर आएगा, मतलब आना ही आना है, तो कितना होगा, आप जरा count करके बता हैं, इतना जादा होगा कि सायद आप इसे count भी नहीं कर सकते, है ना, मैं सिर्फ आपको एक example दे रह के लिए हैं, musicians के लिए हैं, और यदि आप के पास नए गाने हैं, तभी आप release करा सकते हैं, और आपको यहाँ release कराने के लिए आपको खुद के गाने चाहिए, मतलब fresh music चाहिए, music release कराने के लिए बहुत सारे streaming platform है, तो जाहिर सी बात है, YouTube से कई गुना income होगा ही, और यह कह है कि YouTube अकेले पैसे कमा रहा है, और यह 100-200 मिल के साथ में पैसे कमा रहे हैं, तो जाहिर सी बात है, income सबसे ज़्यादा streaming platform पर ही होगी, हाला कि मैं YouTube को बुरा नहीं बोला हूँ, क्योंकि YouTube भी एक अच्छा platform है, मतलब आगे बढ़ने के लिए, लेकिन music के हिसाब से सबसे सबसे ज़्यादा online पैसे कमाने के लिए, अब चलिए कुछ अच्छी बाते हम streaming platform के बारे में जान लेते हैं, जिनको जानकर सैद आप लोग को खुसी मिलेगी, तो चलिए हम इसे थोड़ा YouTube के साथ compare कर लेते हैं, कि music release करने के लिए कौन सा अच्छा है, सबसे पहली बात, YouTube पर song upload करने के लिए, या release करने के लिए, एक video के requirement होती है, जो कि आपके budget से बाहर हो जाएगा, यानि video बनाने के लिए बहुत पैसे लग जाएंगे, और मान लीजिए अगर आपने poster वाला audio upload किया YouTube पर, जैसे आज कर लोग करते हैं, मतलब कि audio में poster लगा कर उसका video बना कर YouTube प आते हैं, आपके poster वाला audio कौन देखेगा, है कि नहीं, लेकिन music streaming platform पर ऐसा नहीं है, यहां सिर्फ audio की requirement है, मतलब कम खर्च में ज्यादा income, इसलिए मेरे साब से streaming platform music से online earning के लिए सबसे best है, क्योंकि YouTube से पैसे कमाना इतना easy नहीं है, जितना हम सोचते हैं, बहुत सारा rule बना यह YouTube वालों ने, अभी एक channel monetization के लिए कितना ज़्यादा problem होता है, यह मुझे पता है, खैर इसके बारे में आपको YouTube पे बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, हम अपने topic पे बात करते हैं, music streaming platform की एक खास बात यह है, कि आप जैसे वहाँ पर अपना music या song upload करेंगे, आपका song यानि आपके music का content ID provide करेंगे, अब बहुत सारे लोग सोचेंगे कि content ID का मतलब क्या होता है, तो मैं आपको simple भासा में समझा देता हूँ, कि आपका song यानि आपका music चाहे कोई भी use करें, उसका सारा earning आपके पास आएगा, नहीं समझें, तो चलिए हम इसको detail में समझते हैं माल निजे कोई बंदा आपका song यानि आपका music यानि आपका music यूटूब पे upload करता है, facebook पे upload करता है, instagram पे upload करता है, और भी बहुत सारे आते हैं ना, टकाटक, tik-tok, इतने सारे तो platform है, चाहे वो जहां कहीं भी upload करें, उसका सारा earning घूम फिरके, आपके पास ही आएगा, य उसके, tik-tok पे पहले करते थे, बीडियो बनाते थे, short बीडियो बनाके डालते थे, youtube पे short बीडियो बनाके डालते थे, तो वहां से भी earning, content ID के वैसे ही वो earning आता है, वहां से भी earning आपके पास आएगा, तो है ना मज़ेदार, तो अभी आप मुझे comment में बताएं कि एक singer या musician को आगे बढ़ने के लिए, youtube सबसे अच्छा platform है, या music streaming platform, who's the best, अभी तक तो मैं music streaming platform के फाइदे बता रहा था, आप चलिए जानते हैं कि यहां song या music release कराने के लिए, क्या procedure है, तो सबसे पहली बात, आपका artist name unique होना चाहिए, जैसे मान लीजी आपका नाम Arigis Singh है, तो आ उनके नाम के आगे आप दब जाएंगे, और यदि आप same नाम रखेंगे, तो Google या Wikipedia या कहीं पे भी आपकी पहचान नहीं मिलेगी, और भी बहुत सारे reason है, अगर मैं बताने लगोंगा, तो वीडियो बहुत जादा लंबा हो जाएगा, तो बस आप ये समझें कि आपका न चेंज नहीं करना चाहते हैं, तो कुछ हो ट्राइ कर लें, अरजीत सागर रख लें, अरजीत रॉक रख लें, और भी बहुत सारे नाम हैं, मतलब लेकिन अरजीत सिंग नहीं रखना है, इसका बहुत बड़ा reason है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, नमबर 2, आपको किस किसी और का, म्यूजिक किसी और का, और उसको तोड़ मरोड़ कर, कोई और सौंग बना कर सोचते हैं कि streaming platform पर डाल कर हम पैसे कमा सकते हैं, तो ऐसा नहीं है, सब कुछ यूनिक होना चाहिए, भलही आप किसे writer से लिख वाले, किसे music programmer या arranger से आप music बन वाले, लेकिन सब कु लिखते हैं, उसका धुन तयार करते हैं, यानि compose करते हैं, फिर उसका music बनाते हैं, मतलब complete अगर आप अपने गाने का audio तयार कर लेते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, आप बे फिकर होकर अपना गाना, अपने song, अपने music, streaming platform पर release कर सकते हैं, बहुत सारे लोग lyrics तो लिख लिखी या किसी अच्छे music programmer को ढूंड सकते हैं, जो उनके लिए music बना सकते हैं, वैसे मैं भी music बनाता हूँ, अगर किसी को मुझसे music बनवाना हो, तो मेरे साथ जुड सकते हैं, अगर मेरा work देखना है, कि मेरा काम कैसा है, तो वीडियो के description में मेरे कुछ गाने, गानों के जुड सकते हैं, मुझे mail कर सकते हैं, तो मैं आपको reply दूँगा, लेकिन याद रहे, अगर आपको music के requirement हो, तभी, क्योंकि बाकी चीजों के बारे में मुझे कोई ग्यान नहीं है, मैं music बनाता हूँ, और mixing and mastering करता हूँ, तो music की अगर कोई requirement है, तो आप मुझे हार कर सकते ह हैं, अपने काम के लिए, आप मेरे साथ जुड सकते हैं, मैं अपने कुछ charges लूँगा और मैं आपको आपके गाने का music बना कर दे दूँगा, लेकिन अगर आपको आपके नजदीकी या फिर अगर आपके budget में कोई music programmer मिलता है, तो बहुत अच्छी बात है, आप उनसे music बन जाए, भले ही वो प्रोग्रामर आपसे music बनाने के लिए थोड़े पैसे जादा ले, लेकिन music बहुत ही अच्छा होना चाहिए, क्योंकि वो बहुत जादा जरूरी है, अगर आपका music यानि आपका song अच्छा रहा तो आपकी कमाई लाखों में होगी, और ये मेरी guarantee है, इतना struggle किया हूँ, अभी मतलब छोड़िये क्या अपने बारे में मैं क्या बता हूँ, बस ये समझे कि पैसा इनसान के लिए बहुत जरूरी है, पैसा एक जिंदगी में बहुत ही एहम रोल नी भाता है पैसा, और पैसा हर इनसान की जरूरत है, और आपके field में, यानि music से मिलने लगा, तो काम करने का मजा ही कुछ और होगा, और कहीं न कहीं आपको एक उमीद की किरन दिखाए देगी, एक time था जब हमें इन सब के बारे में कोई knowledge नहीं था, music distribution क्या होता है, कुछ पता ही नहीं था, हमें बस इस बात से खुशी मिल जाती थी कि हमारा गाना मतलब streaming perform पे चल रहा है, क्या वाद है, बहुत बढ़ी है, मतलब मुझे ये भी नहीं मालूम था कि इससे पैसे भी मिलते हैं, सच में, और एक बात बताओं, आप यकीन नहीं करेंगे, कुछ लोग हमें बेवकूब बनाकर, हमारे ही गाने, हमारे ही music, हमारे ही song, हमसे free में लेकर, online पैसे कमाते थे, और हमें पता भी नहीं होता था, और ये सिर्फ मेरे साथ ही नहीं, ऐसा बहुत सारे musicians के साथ ऐसा होता होगा, बहुत सारे लोग, बिचारे, भोले, भाले, musicians को बेकूब बनाकर, पैसे कमाते होंगे online, तो मेरे वीडियो बनाने का उद्देश से शिप यह है कि आप ये सब काम खुद ही कर सकते हैं और उनसे बहतर कर सकते हैं, इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप musician हैं, गाना बनाते हैं, गाना create करते हैं, तो आप अपने गाने खुद ही release करें, किसी दूसरे बैक्ति को ना दे, क्योंकि अगर आप उनको देंगे तो वो आपके गाने से पैसे भी कमाएंगे और आपको बताएंगे भी नहीं कि आपके गाने से कितनी earning हुई, क्योंकि आपका song आपके लिए सोने से भी ज़्यादा कीमती है, तो आप इस चीज का लिहास करें, और आप अपना गाना खुद ही release करें, बस मुझसे थोड़ा topic पर कि online music कैसे release करें, यानि कैसे distribute करें, तो music distribute यानि sell करने के लिए दो option है, यानि दो तरह की music distributor company होती है, कुछ companies थोड़े पैसे लेकर song release करती है, और कुछ companies बिल्कुल free of course song release करती है, यानि बिल्कुल free में song release करती है, अब मैं आपको इन दोनो music distributor company में फर्क बता देता ये कौन सा अच्छा होगा आपके लिए, अगर आप free music distributor company के साथ जाएंगे, तो वो बिना किसी charges के, आपके गाने लगभग सभे streaming platform पर release कर देगी, बिल्कुल free में, लेकिन इस company के कुछ सर्थ है, आपके song से, यानि आपके music से जितना भी earning होगा, उसका 10 to 20% commission ये company अपने प वो आपके सभी earning, मतलब कि आपका एक रुपे भी earning अपने पास नहीं रखेगी, तो मेरे साब से paid distributor company सबसे अच्छा है, क्योंकि ये पूरा earning आपको दे रही है, और जो free distributor company है, वो 20% earning अपने पास रखती है, तो मुझे वो थोड़ा जादा लगता है, तो मेरे साब से paid वाल सबसे अच्छा है, क्योंकि पूरा earning वो आपको दे रही है, मतलब आपके गाने या आपके music के 100% earning आपको देगी, और इसके खास बात ये है कि आपका earning जितना भी होगा, चाहे 5 dollar, या 4 dollar, या 1 dollar, आप चाहे जितना भी earning कर रहे हैं अपने गाने से, हो सकता है कि आपने 10 dollar earning कि और आप चाहते हैं कि 10 dollar ही मैं निकाल लूँ, तो आप यहां से मतलब बिल्कुर कर सकते हैं, कोई rule नहीं है, YouTube में एक ऐसा rule है कि अगर आपका earning 100 dollar होगा, तभी आप ले पाएंगे, लेकिन music distributor company में ऐसा कोई rule नहीं है, आपका जितना भी पैसा बनता है, आप जब चाहे तब निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तो यह फाइदा है इसका, लेकिन अब आपको decide करना है कि आपको pay distributor company के साथ जुड़ना है, या free distributor company के साथ जुड़ना है, आप ये बात मुझे comment करके जरूर बताएं, तो चलिए जानते हैं कि music कैसे distribute करें, और music distribute यानी sell करने के पूरी दुनिया में famous है, इस list को हम दो category में रखेंगे, एक जिसमें free वाले distributor company होंगे, और एक जिसमें paid distributor company होंगे, तो सबसे पहले हम paid distributor company के बारे में बात करेंगे, इस list में सबसे पहले नंबर पे है tune core, दूसरे नंबर पे है CD baby, और तीसरे नंबर पे है distro kit, अब बात करत हैं top free distributor company के list में कौन कौन companies सामिल है, इस list में सबसे पहले नंबर पे है root note, दूसरे नंबर पे है sound drop, और तीसरे नंबर पे है amuse, दोस्तों ये बहुत ही अच्छे music distributor company है, आप इनकी through अपने गाने release कर सकते हैं, sell कर सकते हैं, और online पैसे earn कर सकते हैं, तो क्यों नहां एक song live आ बहुत ज्यादा लंबा हो गया है, लेकिन आने वाले अगले वीडियो में इसका next part जरूर लेके आऊंगा आप लोग के लिए, और अपना एक song live आप लोग के सामने release करके जरूर दिखाऊंगा आप लोग के सामने, तो अगले वीडियो का इंतजार आप लोग जरूर करें, यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए है तो प्लीज आप हमारे चैनल को सस्काइब करें, अगर कुछ सवाल या सुझाव है तो कमेंट जरूर करें, मैं सबका कमेंट पढ़ता हूँ, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, जै हिन, जै भारत, बंदे मात्रम